हेलो एवरीवन, क्या आपने Gamezy में खेला है? अगर नहीं खेला है तो आप गेम्स खेलते खेलते पैसा कमाने का मौका मिस कर रहे हैं। Gamezy पर Fantasy Cricket तो था ही, और अब रमी और पोकर जैसे एक्साइटिंग कार्ड गेम्स भी खेलकर बस चंद ही मिनटों में लाखों जीत सकते हैं। और अगर ऑफिस, कॉलेज या ब्रेक टाइम में रिलैक्स करना है तो लूडो, पूल, कैरम जैसे गेम्स को आसानी से खेलकर अपने रिलैक्स ब्रेक को एक पैसों की ब्रेक में कन्वर्ट कर दीजिए। एक और इंटरेस्टिंग चीज आपको बताता हूँ, रमी में पहली बार Gamezy में कुछ बड़ा होने जा रहा है। आपने कभी नहीं सुना होगा। Gamezy में 0% commission पर रमी स्टार्ट हो गई है। उसका मतलब यह है कि अगर आप Gamezy में रमी खेलते हैं तो प्लेटफॉर्म कमीशन कुछ नहीं देना है, यानी ज्यादा से ज्यादा पैसा सीधे पॉकेट में। और यही नहीं, आपके जीते हुए पैसे आप सीधा पेटीएम, आईएमपीएस, बैंक ट्रांसफर कर सकते हैं सिर्फ 5 मिनटों में। और अगर अभी साइन अप करते हैं तो आपको मिलेंगे 10,000 का साइनिंग बोनस। भाई और क्या चाहिए, ये लो मेरा कोड, एक्स्ट्रा फिफ्टी रुपीज डालो और पाओ 100 रुपए का बोनस। कोड है वाई टी फिफ्टी। नीचे दिए हुए लिंक से डाउनलोड करने पर आपको टाइम टू टाइम ऑफर्स भी मिलेंगे, तो बस लिंक डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करो और शुरू हो जाओ। और हाँ, इसके अंदर फाइनेंशियल रिस्क इन्वॉल्व्ड है, तो अपने पैसों और अपनी समझ के साथ खेलें। एक कहानी जो कभी ना भुलाई जा सके, एक कहानी जहां पर दो लोग जिनमें जमीन आसमान का अंतर है, एक कहानी जो कि है प्रेम कथा की। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं हितेश और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं मेरी ऑडेक्स की एक और नई मूवी, ऑडेक्स यानी कि ऑन डिमांड एक्सप्लेनेशन। वेल, इस मूवी की मेरे पास में डिमांड पिछले एक साल से आ तो रही थी, मगर इस मूवी को मैं इसलिए रोक रहा था क्योंकि इस चैनल पर mostly public super hero content को ज्यादा पसंद करती है। इस वीडियो पर चाहे 10 लाख व्यू आए या फिर सिर्फ 10,000, मगर वो 10,000 जो लोग इसे देखने वाले हैं, मैं उनके दिलों में इस मूवी को वापस जिंदा करना चाहता हूँ। अपनी पूरी मेहनत, अपनी जान लगा दूंगा इस कहानी में उन पलों को जिंदा करने के लिए जो कि फर्स्ट टाइम आपको इसे देखकर महसूस हुए थे, क्योंकि इस कहानी में है सच्चाई, दर्द और प्यार। So guys, without wasting time, चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ। यहाँ पर समय दिखाया जाता है 1997 का, जहां पर हमें दिखाया जाता है आर्कटिक में एक बहुत ही बड़ा शिप जो कि अपनी मॉडर्न टेक्नोलॉजी के साथ में पानी में डूबे 3821 मीटर नीचे गहराई में जाते हैं, क्योंकि वहां पर जो जहाज दफन है वो है इस सदी का सबसे बड़ा जहाज जिसे कहा जाता है titanic. शोधकर्ताओं के अनुसार ये बताते हैं कि आज से कई सालों पहले जब 15 अप्रैल 1912 को ये जहाज डूबा था तो इसके साथ एक काफी कीमती हीरा जिसका नाम था दी हार्ट ऑफ ओशन, वो भी कहीं ना कहीं दफन हो गया। और उसी हीरे की तलाश के लिए ये सभी काफी मेहनत कर रहे होते हैं और काफी ढूंढने के बाद में इन्हें कुछ कामयाबी मिलती भी है। वहां पर इन्हें एक तिजोरी मिलती है जिसे ये वापस अपने डेक पर लेकर आते हैं। उसे खोलने के बाद में इन्हें कुछ गीले पड़े नोट मिलते हैं और सोचते हैं कि वो हीरा इसी तिजोरी में होगा, मगर वहां पर वो हीरा होता ही नहीं है। मगर इसी के साथ उन्हें एक छोटी सी ड्राइंग मिलती है। उस ड्राइंग में एक लड़की थी और साथ ही उसके नीचे लिखी थी डेट 14 अप्रैल 1912, यानी कि ये वही वक्त था जिसके एक दिन पहले इस हीरे को आखिरी बार इस लेडी के गले में देखा गया था। तो ये काफी बड़ी न्यूज थी और इसके बाद में सभी न्यूज चैनल्स में ये खबर दिखाई जा रही होती है। वहीं पर एक बूढ़ी औरत इस न्यूज को देखती है जो कि अपनी पोती के साथ में अपनी एक नई जिंदगी गुजर बसर कर रही होती है। तो वो उससे कहती है कि मुझे इन लोगों से बात करनी है। और जब उस बूढ़ी औरत की बात इस शिप के डेक कैप्टन से करवाई जाती है तो वो उसे पूछती है कि क्या आपको हार्ट ऑफ द ओशन मिल गया? तो वो लोग कहते हैं कि हमारी कोशिश जारी है मगर अभी तक हमें मिला नहीं है, क्या आप उसके बारे में कुछ जानती है? तो वो कहती है कि हाँ, मैं उसके बारे में जानती हूँ। और इसके बाद में वहां से कुछ हेलीकॉप्टर्स की मदद से उस बूढ़ी औरत और साथ ही उसकी पोती को उनके डेक पर ले आया जाता है, जिनका नाम होता है रोज डॉसन। यहाँ पर शोधकर्ता उन्हें बताते हैं कि आज से चौरासी साल पहले यानी कि 15 अप्रैल 1912 को titanic, जो कि इस दुनिया का सबसे मजबूत और सबसे बड़ा जहाज माना जाता है, वो पानी में डूब गया। वहां पर रोज डॉसन को उसकी एक थ्री डी मॉडलिंग भी दिखाई जाती है। मगर रोज कहती है कि एक्सप्लेन करने में काफी अच्छा है, मगर मैं उस दर्द को आज भी महसूस कर सकती हूँ जो मैंने उस वक्त महसूस किया था। तो कैप्टन कहता है कि क्या वो बातें आप हमारे साथ शेयर करना चाहेंगी? और यहीं से कहानी इसके फ्लैशबैक में पहुंच जाती है, जहां पर हमें दिखाई जाती है रोज की फैमिली। वो अपनी मॉम के साथ में साउथ एम्पटन से न्यूयॉर्क के लिए निकले होते हैं, जिनमें उसके होने वाले मंगेतर भी शामिल होते हैं, जिनका नाम होता है क्लेडन। ये लोग काफी अमीर घराने से आए थे और साथ ही इस शिप पर तीन क्लास के लोग मौजूद थे। फर्स्ट क्लास जिसमें सारे शाही और अमीर लोग मौजूद थे, सेकंड यानी कि मीडियम लोग, और थर्ड यानी कि तीसरे दर्जे के वो गरीब लोग जो कि महंगे टिकट्स अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे। वहीं पर हमें दिखाया जाता है इस कहानी का लीड कैरेक्टर यानी कि जैक डॉसन, जो कि अपने दोस्तों के साथ में जुआ खेल रहा होता है और जुए में बाजी लगी होती है titanic की टिकट। जैक की किस्मत अच्छी होने की वजह से वो टिकट उसे मिल जाती है और वो अपने दोस्त के साथ में उस शिप पर चला जाता है। रोज, जैसे कि आर्ट का काफी शौक था, वो अपने कमरे में काफी एंटीक पेंटिंग्स और साथ ही ऐसे कई नमूने रखा करती थी जो कि काफी पुरातत्विक होते थे। तो वहां पर क्लेडन उससे कहता है कि पुरानी चीजें काफी खूबसूरत होती है मगर तुमसे खूबसूरत कोई नहीं। यहाँ पर titanic के सभी कैप्टन अब उसके टॉप पॉइंट पर आकर खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कि न्यूयॉर्क ये हमें काफी कम समय में पहुंचा देगा। तब वहां के कैप्टन इस शिप को अपनी पूरी स्पीड के साथ चलाने के लिए कहते हैं, जहां पर यह शिप अपनी 21 नॉट की हाईएस्ट स्पीड पर चलने लगता है, पानी की लहरों को काटता हुआ। एक ऐसा अमीर परिवार जिसे अपने औहदे अपने दर्जे को बरकरार रखने के लिए हर वक्त पार्टीज में जाना पड़ता है, म्यूजिक सुनना पड़ता है और अच्छे कपड़े पहनकर तहजीब के साथ में लोगों से बिहेव करना पड़ता है। ये सारी चीजें रोज को उसकी मां ने सिखाई थी, मगर काफी वक्त बीत चुका था जब उसने अपनी आप की जिंदगी को खो दिया था और वो अब खुद जीना चाहती थी। वो नहीं चाहती थी इन सभी रीति रिवाजों को फॉलो करना, इसलिए वो वहां से पार्टी से उठकर भाग जाती है और सोचती है कि मैं अपनी जिंदगी को खत्म कर लूं, क्योंकि अगर आजादी की जिंदगी नहीं है तो फिर जीने का क्या मकसद। और वो वहां से उस जहाज़ के सबसे एंड पॉइंट पर पहुंचकर वहाँ से कूदकर अपनी जान देने वाली होती है। मगर तभी वहाँ पर पहुँच जाता है जैक और उससे कहता है कि अगर तुम यहाँ से कूदी तो तुम्हें बचाने के लिए मुझे भी कूदना पड़ेगा। अगर तुम कूदोगी तो मैं भी कूदूँगा। ज़िंदगी अनमोल है, इसे यूँ ही वेस्ट मत करो। और अब जैक की बातों पर विश्वास करके रोज उसका हाथ थामती है और वापस से ऊपर आने की कोशिश करती है, मगर गलती से उसका पैर फिसल जाता है और वो गिरने ही वाली होती है। मगर जैक अपनी पूरी ताकत के साथ में उसे बचाकर वापस से डेक पर ले आता है। उसके चिल्लाने की वजह से वहाँ पर काफ़ी सारे पुलिस वाले और साथ ही क्लेडन भी पहुँच जाता है। तो क्लेडन ये बात सोचता है कि यहाँ पर जैक रोज का गलत फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा था, मगर रोज कहती है कि मैं तो बस यहाँ पर इस पूरे शिप का प्रोपेलर देखने के लिए आई थी, मगर गलती से मेरा पैर फिसल गया और मुझे मिस्टर डॉसन ने बचाया। तो वहाँ पर पुलिस वाले कहते हैं कि मिस्टर क्लेडन, इसने इसकी जान बचाई है तो कम से कम इसे बख्शीश तो मिलनी चाहिए। तो वहाँ पर क्लेडन कहता है कि ठीक है, इसे बीस रुपए दे देना। तो रोज कहती है कि मेरी जान बचाने के बदले सिर्फ़ बीस रुपए, क्या मेरी कीमत इतनी कम है? तो वहाँ पर क्लेडन आकर जैक से कहता है, क्यों ना कल शाम का खाना आप हमारे साथ में खाएँ। वहीं पर सीन शिफ्ट होता है अगले दिन मॉर्निंग में, जहाँ पर अब रोज और साथ ही जैक की मुलाकात अगेन होती है और ये दोनों आपस में बातचीत करने लगते हैं। तो रोज उसे पूछती है कि आखिर तुम हो कहाँ से और क्या लेने के लिए न्यूयॉर्क जा रहे हो? तो जैक बताता है कि मैं तो बस एक मुसाफिर हूँ, जहाँ पर छत मिलती है, जहाँ पर रहने की जगह, मैं बस वहीं चला जाता हूँ। उसके पास में उसकी एक ड्राइंग बुक भी होती है। तो रोज कहती है कि क्या मुझे तुम दिखा सकते हो? और जब वो उसे खोल कर देखती है तो उसमें उसे काफ़ी सुंदर और ब्यूटीफुल पेंटिंग्स मिलती है। तो वहाँ पर जैक बताता है कि पेरिस में लड़कियों को अपनी न्यू ड्राइंग करवाना काफ़ी अच्छा लगता है, ये एक आर्ट है और मैं एक आर्टिस्ट। और अब इसी के साथ शाम का वक्त हो चला था, जहाँ पर जैक तैयार होकर और फ़र्स्ट क्लास के अंदर डिनर पार्टी के लिए आया होता है। तो यहाँ पर क्लेडन उसकी बेइज्जती करता है और कहता है कि ये थर्ड क्लास से आया है, ना ही खुद का कोई व्यापार है और ना ही कोई बड़ी सी कंपनी। तो उसके जवाब में जैक उससे कहता है कि कल तक मैं एक फुटपाथ पर था और आज आप सभी के बीच में बैठकर डिनर कर रहा हूँ। ये ज़िंदगी किसी भी वक्त कोई भी मोड़ ले सकती है, इसलिए इसका हर दिन जी भर के जीना चाहिए, हर एक पल महसूस करना चाहिए जो ज़िंदगी ने हमें दिया है। इसकी इन बातों को सुनकर वहाँ मौजूद सभी लोग जैक से काफ़ी खुश हो जाते हैं, मगर रोज की मॉम को ये बात पसंद नहीं आती। इस वजह से जैक वहाँ से जाने का डिसाइड करता है, मगर जाने से पहले वो रोज के हाथ में एक चिट पकड़ा जाता है और कहता है कि मुझे नौ बजे आकर सीढ़ियों के ऊपर मिलना। और ठीक नौ बजे यहाँ पर रोज पहुँच जाती है जैक से मिलने के लिए, जहाँ पर जैक उसे बताता है कि बड़े अमीर लोगों की इतनी तहजीबदार पार्टीज़ का मुझे शौक नहीं, मुझे तो मेरे टाइप की पार्टीज़ पसंद है। और इसी के साथ वो दोनों अपने तीसरे दर्जे यानी कि थर्ड क्लास में पहुंचकर काफ़ी इंजॉय करने लगते हैं, खूब सारी शराब पीते हैं, काफ़ी सारा डांस करते हैं, उन पलों को एंजॉय करने लगते हैं जो कि किस्मत ने उन्हें दिए थे। मगर क्लेडन को ये बात पता चल जाती है। वहीं पर क्लेडन उस पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा भी होता है। वहीं पर शाम को उसकी मॉम उसके पास में आती है और कहती है कि हम धीरे धीरे गरीब होते जा रहे हैं, हमारा नाम जो कि काफ़ी इज्जतदार है सिर्फ और सिर्फ एक वही बचा है हमारे पास में, अगर तुमने क्लेडन से शादी नहीं करी तो हम ज़मीन पर आ जाएँगे। तो रोज कहती है कि आखिर मैं ही अपना त्याग क्यों करूँ, आप काफ़ी स्वार्थी हैं। तो उसकी माँ कहती है कि तुम भी तो स्वार्थी हो, जिसे मेरी परवाह नहीं। इस वजह से रोज को अपनी माँ के आँसू देखे नहीं जाते और वो अब क्लेडन के साथ में शादी करने के लिए तैयार हो जाती है। अगले दिन जब जैक उसके पीछे से ढूंढता हुआ आता है और उससे बात करने की कोशिश करता है तो रोज उसे बुरा भला कहकर वहाँ से भगा देती है और कहती है कि मुझसे मिलने की कोशिश मत करना, क्योंकि मेरी शादी अब क्लेडन के साथ में तय हो चुकी है और मैं अब तुमसे कभी नहीं मिल सकती। अब ये बात सुनकर जैक काफी नाराज हो जाता है और वहां से चला जाता है। मगर इस वक्त तक रोज को भी जैक से प्यार हो चुका होता है और वो जैक के दिल को ठेस नहीं पहुंचाना चाहती थी, इसलिए वो उसे मिलने के लिए उसके पास पहुंचती है, जहां पर जैक इस शिप के सबसे टॉप पॉइंट पर यानी कि सबसे आगे खड़ा था और अब वहां पर रोज भी पहुंच जाती है। और इसी के साथ हमें इस कहानी का सबसे आइकॉनिक सीन दिखाया जाता है, जहां पर ये दोनों अपनी बाहें फैलाए इस पूरे शिप के सबसे आगे खड़े होते हैं। इस मूवी से जुड़ा ये मेरा पर्सनल फेवरेट सीन है। आप भी मुझे comment करके आपका फेवरेट सीन जरूर बताइएगा। अपने इन खुशी के पलों को रोज कैद कर देना चाहती थी, इसलिए वो जैक से कहती है कि जो पेंटिंग्स तुमने उन पेरिस वाली लड़कियों की बनाई थी, सेम टू सेम वैसी पेंटिंग मुझे भी चाहिए, मैं हीरा पहनना चाहती हूँ। तो जैक कहता है कि ठीक है, हीरे में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो रोज कहती है कि मैं सिर्फ हीरा पहनना चाहती हूँ और इसी के साथ अपनी ड्राइंग बनवाना चाहती हूँ। और अगेन एक और आइकॉनिक मोमेंट इस पूरी मूवी का, जहां पर जैक शर्माता हुआ रोज की पेंटिंग बनाने लगता है और इसी के साथ उस पेंटिंग पे डेट डाल दी जाती है 14 अप्रैल 1912। इस पेंटिंग के खत्म हो जाने के बाद में रोज अपना हीरा उतार कर जैक को देती है और कहती है कि इसे सेफ में रख देना। और जब जैक उस हीरे को रखने के लिए उस सेफ यानी कि उस तिजोरी तक पहुंचता है तो वो गलती से अपनी ड्राइंग बुक भी उसी में रख देता है और तभी वहां पर किसी के आने की आहट आती है जो कि क्लीडन का ही आदमी होता है और उससे बचने के लिए अभी दोनों वहां से भागते हैं। ये पूरे शिप के अंदर भागते फिरते हैं उस इंसान से बचने के लिए और फाइनली जहां पर सारे के सारे डाक यानी कि ट्रांसफर करने वाले सामान रखे जाते हैं वहां पर एक कार भी पड़ी होती है और अब ये दोनों उस कार में चले जाते हैं और फर्स्ट टाइम वहां पर इन दोनों का एक इंटीमेट सीन होता है। इस वक्त तक दोनों की दूरियां अब काफी करीबियों में बदल चुकी होती है और ये दोनों ही अपना पर्सनल मोमेंट एंजॉय करने के लिए वापस से शिप के सबसे टॉप पॉइंट पर पहुंच जाते हैं। यहाँ पर ऊपर खड़े चौकीदार भी उन्हें देखने लगते हैं, मगर इसी बीच उनके सामने काफी बड़ी चट्टान आ जाती है जो कि बर्फ की होती है। इस वक्त तक उन लोगों का ध्यान नहीं गया होता है, मगर जैसे ही वो अपने सामने उस चट्टान को देखते हैं तो वो जोर से चिल्लाकर बाकी सभी नाविकों को कहते हैं कि शिप को मोड़ो, क्योंकि अगर हम सामने गए तो उस चट्टान से टकरा जाएंगे। और अब सभी पायलट मिलकर शिप की रफ्तार को कम कर देते हैं और इसे बाईं ओर घुमाने की कोशिश करते हैं। अपनी पूरी जान लगा देने के बावजूद भी titanic ship का एक निचला हिस्सा उस बर्फीली चट्टान से टकराई जाता है। इस वजह से titanic के नीचे के पोर्शंस में पानी भरना स्टार्ट हो जाता है और तभी वहां पर शिप के सारे बड़े बड़े कैप्टन पहुंच जाते हैं और इसी के साथ वहां का ब्लूप्रिंट खोलकर उसके बारे में पता लगाने की कोशिश करते हैं कि हमारे पास में कितना टाइम है कि हम इस शिप को रिपेयर करके सभी लोगों की जानें बचा सकें। मगर तभी एंड्रयूज, जिसने ये पूरा शिप बनाया होता है, वो कहता है कि ये शिप लोहे से बना है और हमारे पास में कुछ ही समय है यहाँ से पानी निकालने का, मगर वो समय भी काफी नहीं होगा क्योंकि ये शिप काफी तेज गति से पानी की ओर डूब रहा है। वहीं दूसरी ओर अब क्लेडन का आदमी आकर क्लेडन को बता देता है कि जैक रोज के साथ में था। तो यहाँ पर ये दोनों मिलकर एक षड्यंत्र रचते हैं। क्लेडन आकर पुलिस वालों को इन्फॉर्म करता है कि मेरी तिजोरी में से एक हीरा गायब है, इसलिए जैक और रोज को बुलाया जाए। और जैसे ही वो दोनों उसके सामने आते हैं तो क्लेडन का आदमी उस कोहिनूर हीरे को जैक की पॉकेट में डाल देता है। इस वजह से पुलिस पकड़कर जैक को अपने साथ ले जाती है। अब एक तरफ तो पूरा शिप डूबने की कगार पर आ चुका था, वहीं पर जैक के हाथ बांध दिए जाते हैं एक ऑफिस में। पूरे शिप में अफरा तफरी का माहौल था और हर कोई वहां से अपनी जान बचाकर भागने की कोशिश करता है। वहां शिप के अंदर काफी सारी बोट्स पड़ी होती है जिसके अंदर पैंसठ आदमियों तक के बैठने की जगह होती है, जिसे ऑलरेडी सत्तर आदमियों के वजन से तोला गया होता है कि इसमें पैंसठ लोग तो आराम से बैठ सकते हैं। मगर फिर भी पहले दर्जे के लोग जो कि काफी अमीर हुआ करते थे, उनकी वजह से उन बोट्स को बारह बारह या फिर बीस बीस जनों के साथ ही उतार दिया गया था। इस वक्त तक कैप्टन के आदेश के अनुसार वहां पर बोला गया था कि सिर्फ और सिर्फ औरतों और बच्चों को शिप में आगे भेज दिया जाए, मर्दों को बाद में भी बचाया जा सकता है। एक तरफ तो क्लेडन रोज को लेकर अपने साथ में शिप में बैठने की बात करता है, मगर रोज उसे कहती है कि मैं तुम्हारे साथ नहीं जाना चाहती, मैं तुमसे प्यार नहीं करती, मैं जैक से प्यार करती हूँ। और वो उसे बचाने के लिए वापस से जैक के पास में आती है, मगर जब वो उसे देखती है तो उसके हाथ में तो हथकड़ी बंधी होती है। तो जैक उसे कहता है कि जाकर किसी से मदद मांगो। वो जाती है ऊपर, लोगों से काफी मदद मांगती है, मगर उस वक्त तक सभी लोग अपनी जान बचाने के लिए वहां से भाग रहे होते हैं। और तभी वहां पर रोज को एक कुल्हाड़ी मिलती है। वो वापस से आकर जैक के पास में उस कुल्हाड़ी की मदद से उसकी हथकड़ियों को खोलने की कोशिश करती है और फाइनली इसमें ये दोनों कामयाब भी हो जाते हैं। मगर जब तक ये टॉप फ्लोर तक पहुंचते, यहाँ तब तक पूरे शिप के निचले हिस्सों में पानी भर चुका होता है। हर कोई अपनी जान बचाने के लिए यहाँ से वहां भाग रहा होता है। और यहाँ पर इस कहानी में रिलेटेड एक और मेरा one of the favourite scene आता है। वेल, इस सीन को जो म्यूजिक लवर है वो अपने आप से काफी ज्यादा रिलेट कर सकते हैं। इस जहाज के कुछ म्यूजिशियंस जिन्हें पता चल चुका था कि यह हमारा आखिरी वक्त है, पहले तो वो कई देर तक लोगों के मनोरंजन और उन्हें शांत करने के लिए म्यूजिक बजाते हैं, मगर जब उनकी बारी आती है जाने की और वहां से जान बचाने की, तो वहां से एक म्यूजिशियन वापस से लौट आता और कहता है कि म्यूजिक ही मेरी जान है और म्यूजिक ही मेरा जहान है। उसे देखकर बाकी के सभी म्यूजिशियंस भी उसके साथ में आ जाते हैं। इस सीन को देखकर हम ये कह सकते हैं कि म्यूजिक वेल, मेरी आंखों में से आंसू आ रहे हैं। इस सीन को देखकर हम ये कह सकते हैं कि एक कला प्रेमी हमेशा अपनी कला के लिए अपनी जान तक देने के लिए कुर्बान हो सकता है, उस हद तक जा सकता है जो कि उसे अपनी अंतिम छोर तक ले जा सकती है। और अब देखते ही देखते ये जहाज दो टुकड़ों में बंट जाता है। एक तरफ तो सारे लोग जो कि अपनी जान बचाने के लिए पानी में कूद रहे होते हैं, वहीं कुछ लोग इस पूरे शिप के टॉप पोजीशन पर जाने की कोशिश करते हैं, जिनमें जैक और रोज भी होते हैं। और धीरे धीरे करके ये विशाल काय शिप अब पानी की ओर जाता जाता है और एक वक्त ऐसा आता है जब जैक और रोज भी डूब जाते हैं। मगर वहां पर एक लकड़ी का पट्टा पड़ा होता है जिसकी मदद से जैक वहां पर रोज की जान बचा लेता है। वो पानी इतना ठंडा होता है कि उस ठंडे पानी की वजह से हर कोई अपनी जान गंवाता जाता है। कैप्टन ने जब आर्टिक पॉइंट पर बात करी थी कि हमें मदद की जरूरत है, तो उन लोगों ने कहा था कि मदद अगली सुबह तक ही आ पाएगी और इस वजह से उनके पास में इंतजार करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं था। और एक तरफ उस ठंडे पानी की वजह से हर कोई बर्फ में जमता जा रहा था, वहीं दूसरी तरफ कुछ ऐसे भी लोग थे जो चाहते थे कि हमारे साथी, हमारे परिवार वालों की जान हम बचा पाएं। बोट्स को चलाने वाले सेलर्स बाकी सभी बोट्स को मिलाकर औरतों और बच्चों को सभी को एक बोट में डालते हैं और बाकी पांच छह सेलर मिलकर बाकी मरे हुए लोगों के पास में जाकर ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या अभी भी कोई जिंदा है। और वहीं पर हमें दिखाए जाते हैं जैक और रोज।
जहाँ पर अब जैक पूरी तरह से बर्फ में जम चुका होता है। रोज उसे कहती है कि मदद आ चुकी है, वो सभी सेलर यहाँ पर पहुंच चुके हैं और हमारी जान बच सकती है, मगर इस वक्त तक उन्हें काफी देर हो चुकी थी। यहाँ पर जैक की जान चली जाती है उस बर्फ की वजह से और वो आखिरी अलविदा भी नहीं कर पाता रोज को और वहीं पर पानी में डूबकर उसकी जान चली जाती है। इतनी ठंड की वजह से रोज कुछ कह भी नहीं पाती और जब सेलर वहां पर पूछते हैं कि क्या कोई जिंदा है यहाँ पर, क्या आपको हमारी मदद चाहिए, मगर इस वक्त तक रोज के गले में जान ही नहीं होती। वहां से वो सेलर जाने लगते हैं तो रोज पीछे से चिल्लाती है, कम बैक कम बैक, मगर गले में ताकत न होने की वजह से वो सेलर उससे काफी दूर पहुंच जाते हैं। तभी वहां पर रोज को अपने पास ही पड़े सेलर की एक सीटी दिखती है और वो उसे जोर जोर से बजाने लगती है और जब सेलर लोग उसकी सीटी की आवाज सुनते हैं तो वो सभी उसे बचाने के लिए उसके पास आ जाते हैं। जहां पर अगले दिन अब ये सभी लोग अपनी जान को बचाते हुए न्यूयॉर्क सिटी में पहुंच चुके होते हैं। इस वक्त भी क्लेडन अपनी रोज को ढूंढ रहा होता है, मगर इस वक्त तक रोज ने अपना नाम चेंज करके रोज विंसलेट से रोज डॉसन रख लिया होता है। और यहाँ से अगेन कहानी प्रेजेंट टाइम में आती है, जहां पर शिप के कैप्टन उनकी पोती से बात कर रहे होते हैं। वहीं दूसरी ओर अब रोज अपने पुराने पलों को याद करते हुए उस हार्ट ऑफ द ओशन यानी कि उस कोहिनूर हीरे के साथ में उस डेक के एंड पॉइंट पर पहुंच जाती है। उन शोधकर्ताओं के द्वारा उसे पता चला था कि ये लोग आज भी पानी के मलबे में उस हीरे को ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। तो फाइनली रोज उस हीरे को उस पानी में डालकर अपने आप को उन यादों से मुक्त कर देती है। जैक से मिलने के बाद में रोज को अपनी जिंदगी की अहमियत के बारे में पता चला था, उसके जीवन का क्या कीमत था उसे तभी पता चला था। इस वजह से रोज ने पूरी दुनिया का सफर किया, उस हर एक पल को एंजॉय किया जो कि जिंदगी को जीने के लिए काफी था। और अब जब ये उसका आखिरी मोमेंट था तो इसी के साथ वो अब अपनी इस दुनिया को छोड़कर एक दूसरी दुनिया में पहुंच जाती है। ये वो दुनिया थी जहां पर titanic आज भी जिंदा थी। ये वो दुनिया थी जहां पर आज भी वो सभी 1500 लोग जिंदा थे जो कि उस मोमेंट पर मारे गए थे। और ये वही रात के 9 बजे थे जहां पर जैक ने रोज का इंतजार किया था उन्हीं सीढ़ियों पर। और इसी के साथ ये मास्टरपीस मूवी यहाँ पर खत्म होती है। हर वक्त मूवी को एक्सप्लेन करने के बाद में मैं आपसे जरूर पूछा करता था कि गाइज आपको ये मूवी कैसी लगी, मुझे लाइक और comment करके जरूर बताइएगा। मगर इस बार ये सवाल मैं आपसे नहीं पूछूंगा, इसका जवाब आप मुझे खुद देंगे, वो भी comment सेक्शन में, कि इस कहानी से जुड़ा वो कौन सा पल है जिसे आप आज भी अपनी जिंदगी में याद करते हैं। And thank you thank you thank you very much guys for watching this video. मिलते हैं अगले वीडियो में।